अलो फ्रेंड्स मैं हूँ प्रतीक और आप देख रहे हैं Techno World Solution दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Railway RRB के form और Railway ने दो form निकाले हैं इस समय Railway RRB Alp Technician के form और RRB Group D के form दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Railway Alp Technician के form के बारे में तो दोस्तों यहां पर अभी आपको आप लोग को पता है कि इस समय यह फॉर्म भरे जा रहे हैं और जो फॉर्म थे जो आपके वह फरवरी से स्टार्ट हो चुके थे और इसकी लास्ट डेट जो थी आपकी पांच मार्ज थी लेकिन अब यह जो डेट है अमेंड करके यह चैनल को सब्सक्राइब कर लिजए और लगाएं को दबा दीजिए ताकि हमारे जो वीडियो आपके पास आते रहें तो दोस्तों किसी फॉर्म को बनने से पहले मैं आपको बताया है कि सबसे पहला में चाहिए उसका अडवर्टिज्मेंट तो यहां लोग बात करेंगे जो पहले के जो एडवेटीजमेंट वह यहां पर है इसका जो लिंक है में डिस्क्रिप्शन में शो कर दूंगा आप वहां से देख लेना इसमें जो डेड थी वह तीन दो जार अठारा से पांस तीन दो जारा तारा तक थी और इसमें जो आपकी एज जो रेस्टिक्शन थी वह अठार से 28 ती और बाकी सेस्टिक्शन को पांच यह की जो छूट मिल रही और अभी सी तीन साल की छूट मिल रही तो अठार से 28 तो जो बच्चे जो यह फॉर्म नहीं भर पा रहे थे जो ओवरेज हो चुके थे इसके साब से उनके लिए एक सुनेरा मौका यह है कि अब व अब अमेंडमेंट के बाद इस क्वालिफिकेशन इसे हटा दिये गए आइटे वालों के साथ साथ जो है आपके टैन प्लस टू वाले भी से बढ़ सकते हैं तो अगर हम लोग इसके रिवाइज्ट जो है आपका नोटिफिकेशन देखेंगे तो यहां पर जो आपका आ रहा है वो जो डेट टाइम है वह आपके थर्टी फर्स्ट थ्री टॉथाज़े एटीन और ट्टी थ्री पॉइंट फाइंट यानि कि रात के बारा बजे से पह हैं उनके लिए 18 से 30 साल हो गए वाकि एसी एस्ट के लिए जो है जो छूट जो मिलने थी वह आपके पांस साल की है और बीसी के लिए टीन साल की जो छूट मिलेंगे आपको तो यह जो आपके नोटिफिकेशन से इसे आप यहां से पढ़ लिजेगा इसकी जो डिटेल्स है जो आपका जो लिंक है वह आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो वहां से आप इसे देख लिजेगा और कि पढ़े हो दोस्तों वह भडेने के लिए हम लória आएंगे के लिंक में और यहां पर जो लिंक है यहाप का आप नीचे देख लिए दिस्क्रेशन पर आ रहा है लिंक और वहां पर मैं आपको दोनों लांक शोवरो संग दूंगा curves खिलो लिंक है आप जिस Сам स्टिय्ट में रहते हैं वह स्टेट अपने सेलेक्ट करना है लाक अगा में रहता हूं और हम यहां से आपने इसको निओर एकन क्लिक करना हैं ठीन के दोस्तों दूस्तों ध्यान रखेगा कि इसकी जो से लिभेस है अगर आप देखें इसलेबस आप नोटिफिकेशन में चेक कर लिए जो इसका फर्स्ट स्टेज है यानि कि दो स्टेजों में आपका फॉर्म होना है इसमें जो फर्स्ट स्टेज है यह दोनों ही computer-based टेस्ट होने हैं आपके minimum percentage क्वालिफाय करने के लिए जनर के लिए 40% OBC के लिए 30% SC के लिए 30% ST के लिए 25% यहां पर यहां पर देख सकते हैं किस तरह क्या है mathematics में अमरे पास क्याना वाला है number system, board, decimal, fractions, LCM, SCF, General Intelligence में क्या आना वाला है और General Science में क्या आएगा और General Awareness में क्या आएगा तो आपने जो त्यारी करनी है इस syllabus के हिसाब से ही त्यारी करनी है उनके लिए है यहां पर डिरेशन 90 मिनेट और नंबर ऑफ कोशन जो है 100 सेम यहां पर आपका जो से वो नजर आ रहा है तो आप इसे देख लिएगा ठीक है यह पार्ट ए और पार्ट बी में होना है इस फॉर्म के रिगार्डिंग कोशन पेपर्स और त्यारी करनी के लिए जो मैटरियल चाहिए वह मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में अवलेबल करवा दूंगा और जो बुक्स हैं उसी का जो है मैटरियल वगरह मैं आपको इसमें शो कर दूंगा तो कोशन पेपर प्लस जो मैटरियल है वह आप नेक्स्ट वीडियो में देख सकते हैं और उसे डाउंलोड करके आप उसे तैयारी कर सकते हैं दोस्तों यहां पर हम लोगों को न्यू रिश्रिश्ट में क्लिक करना है यहां पर नेम एंटर कर लिए जो अहले हैं यह दोड़ दाल दिजए अदयन नमबर दाल दिजए पादर नेम दाल दिए अदर नेम डाल देए तैंत का बोड गल नमबर युरो पसिंग, मोबाल नमबर, इमाल इड, सेक्यूर्टी कोट डालने के बाद, डेकलरेशन को चेक कर दिजिए, सब्मिट पर क्लिक किजिए, एक बार कंफर्म कर लिजिए जो आपने डेटिल भरी है, जो आपने सारे डेटिल डाली है, नेम, डेटोबर, आधार नमबर, तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर रेश्टेशन सक्सेस्फूल हो गया है, जो आपका रेश्टेशन नमबर और पासड़ जो मिला है इससे आप लिख लीजिए, और इसका मैसेज जो है आपके पास मेल भी आ जाएगा और मॉबाले मैसेज भी आ जाएगा, अब अपने मेल आड़ी और मॉबाइल चेक कर लिजिए, तो में आपका OTPI होगा, तो जो यह में में OTPI है और मॉबाइल में जो OTPI हो आपने यह पर एंटर करना है, तो देखिए, यहाँ पर आपने अप्लाइब पिकलिक करने, मैट्रिकुलेशन में सेलेक्ट कर लिजिए, टैंथ, जो लोग आईटियाई से हैं वो डारेक्ट आईटियाई सेलेक्ट करें, 12 की डिटेज बंदी के जड़तने और जो 12 से भढ़ना चाह रहे हैं, वो 12 सेलेक्ट करके फिजिक्स और मैस सेलेक्ट कर लें, और एक एक एक्जाम ट्रेट आप जो है सेलेक्ट कर लें, यहाँ पर कैटेग्री सेलेक्ट कर लिजाए, स्टेट, जिस्टिक, और जो आपकी कास्ट तो इसमें आपके एक कैटेग्री सेलेक्ट में लिखी गई है, वो आपसमें लिख दें, वो आपके कास्ट करेंजेंग्री सेलेक्ट में लिखारी। कि अज़ेंडर सेलेट कीजिए रिलीजन सेलेट कीजिए पीडवलोडी है एक्सेलिसमन है तो यस कीजिए अप्रेंडिशिप के तो यस कीजिए अधरवाइस इस नहीं किये वो नो करते जाएं सेक्योटी कोड एंटर करें और समीट कर दें पूरा फॉर्म बनने के बाद इक बार उसे चेक कर लें का भॉर्म बनने कोड़ाऊ कि बाल प्सक्रेंद सैंत समीटेँ trauma का सिसना प्सक्षण्यक्स क Ensी थिए जाएससरे का एंटीटक्स एंटीचाँANS जीड़ीटकिश लेक्राएस्ट के थाएसससी सिसक्षण्यक्षण भा उमीखवलोग खिजए खिए अगर आपने अपरेंटिशिप किया है तो अपरेंटिशिप का पीरेड लिए पे किस देट से और किस डेटर आपने किया है और अगर अपने नहीं किया और नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसे नो कर सकते हैं किस देटर आपने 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 किस देटर आप आप्लिकेशन फ्री पर क्लिक कीजिए और पेमेंट कर देजाएं पेमेंट मांड जो है आप बैंक या पॉस्ट पिस कर लेजिए यह ट्यम है तो आप बैंक स्रेट कीजिए आप झाल झाल OTPM टेकर दीजी झाल तो पेमेट की बाद आप देखेंगे फिल एडिशन एडिटेस की जो बटन है वो आन हो गया है बैंक सेलेक्ट कीजेए लिटेस डालिए पेमेंट कंप्रीट होते ही आप उसे सेलेक्ट कर लिजेए फिल एडिशन एडिटेस पर क्लिक कीजेए तो यहाँ पर जो है अपने डिटेस बढ़ने हैं जैसे कंसेस डिस्तिक्स से से का टाइप अपने शेलीकान एडिटेस भीट करना हैं एडिटेस लम्हेशिक्स Dare Ibacare है passing year state district certificate type NCVT SCVT अप्टीट certificate है या आपका apprenticeship certificate है या उपना select करना है NTC यानि की जो idea जन्नोंने किये होती है वो NTC में आएगा और जिन्होंने apprenticeship किये वो NIC में आएगा percentage लिए अगर कोई आप क्यों और qualification प्रेशन है अंडर डोशन या पोशिक्रीशन वो स्ट्रेशन कर लिजी किस स्ट्रेम से हैं बट कम्प्लीटड होने चाहिए मदर टंग आपक्या है और चॉइस उप एक्षाम स्ट्रेट कर लेजाए और अपर फ्यू टेवल अथर्टी आप लेना चाहते हैं सेकिंड क्लास रिल्यू पास जो की स्ट्रेटी के लिए अबलेबल है तो यहाँ पर आपको अपना केटिगरी स्ट्रेटीवीड नमबर डालना है डेट आप इसू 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 डबाए प्लेस ओ इसू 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 इस आपने यहाँ पर फिल अपन लिए इसू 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 जीज़ नमया के लिए इसू अपने इसू इसू अपने ड्रेस डाल दीजिए, अड्रेस पू कम्मिनिकेशन, जहां पर आप रहे रहे से में, ड्रेस डाल दीजिए कि अच्किए और आप मैं, वेल्क बाल दीजिए ओीजिए। और दोस्तों यहां पर अपने bank account के टिटिल दा देजिए, जिसमें की जो आपको refund मिलना है यहां पर जो आपका SCST, OBC और General Candidate है, यह सभी के लिए available है SCST के और के जो category है, उनको जो 250 और फीज कट रही है, वो उनको refund हो जाएगा और General के case में जो है, यह आपको 400 और case वापस होंगे General or OBC के case में दुसरी बात है कि यह refund तभी होगा जब आप paper देने जाएंगे अगर आप paper नहीं देते हैं, तो आपको यह refund नहीं मिलने वाएंगे Security को डाली और एक बार प्रॉपरली चेक कर देजिए जो आपने fill up के है अच्छा करने के बाद से संबीट कर देजिए आप लोग को फोटा प्लोट करनी है और अपना जो का सेट्वेट है वो अप्लोट करना है जो जेनर के निडिर है उनको खाली सिर्फ अपना एक फोटोग्राफ अप्लोट करना होगा और फोटोग्राफ में ध्यान रखेगा कि जो आपका नयाम है और जब आपने फोटो कीची है यह दीट अपन जरू टाल देना है यांकि करंट की कोई भी देट आप डाल सकते हैं अतर आपके पास फोटो है कि अधिक कर गोई इसमें प्ज़र्वाव के नाम और जो डेट है तो जरूत डाल देना है नाम डिकने के लिए यह आटेटिंग रंडी के लिए हम लोग फोटोशोप के इस्तमाल करेंगे यहां पर लेवल्स अमने ओपन के है और थोड़ा सो फोटो को ठीक कर लेए फ्रेंड्स यहां पर एक फाइल निव फाइल करेट कीजिए कंट्रोल लाइन और 3.5 इंटू 4.5 सेंटिमेटर का एक फाइल कर लिजे और जो आपकी फोटोग्राफ है उसे ड्रैक करके उस फाइल में ले आएए कंट्रोल टी प्रेस करके आप इसे पुरा ड्रैक कर लिजे इसके बाद मुटूल सेलेक्ट कीजिए और निउ लेयर आप इंसर्ट कर दीजिए मार्गेट विल सेलेक्रने के अब आप कंट्रोल बैक स्पेस से वाइड कलर फिल कर दीजिए और टेक्स टूल लेकर आप अपना नाम लिख दीजिए जो प्रोसेस आपको दिखाया जा रहा है फोटोशॉप में आप वैसे ही फॉलो करके अपने नाम को आडिट अपना नाम जो लिख सकते हैं और जो डे करेंगे तो यह फॉर्म जो है आपका रिजेक्ट हो जाएगा और जो लोग ऐसा नहीं कर पा रहे है वह हमारी मेल पर हम लोग को अपने फोटोग्राफ सेंड कर सकते हैं हम उनको एडिट करके वापे सेंड कर देंगे तो यहां पर हमने डिट लिए है इसे सेव कर लिजे इसके बाद यह फाइल जो आपके फोटोग्राफ है प्लस जो आपने डॉक्मेंट स्कैन किया है उसे अपनोड कर लिजे डिकलेरेशन को चेक कीजे और अपने फोर्म को सम्मिट कर दीजे दियान रखेगा कि इसमें जो आपका डॉक्मेंट है वो हन्नेट के बी से कम होना चाहिए और दोस्तों जिन्होंने पेमेंट की है और उनकी पेमेंट कट चुकी है एक बार और अगर वो रिफंड नहीं हुआ है उसी समय या वो आपका चड़ा नहीं है तो थोड़ा वेट कीजिए 24 आवर्स का वेट कीजिए अगर 24 या 48 आवर्स के अंदर आपके वो नहीं चड़ता है आपके आपके फॉर्म में तो आप दुबारा पेमेंट कर सकते हैं और चेक कर लिजेगा कि वो जो पेमेंट है वो थ्यान रखने माली बत आपने एक जो फॉर्ण मधरे गाइब कर के दूब़्ार से सही घर सकते हैं तो दोस्तो आपको यह हमारा वीडियो कैसा लगा है ज़रू बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और जल्द ही हम आपके लिए लेगर आने वाले हैं इसके फॉर्म के लिए कि तैयारी क्या से करने हैं इस अपके वीडिय झाले हैं पर जल्सक्दाइब हुर्ण वीडियो कि लिए आने और जल्लेफवा वीडियों कीजिए ओना जल्सक्राइब के लिए और जल्सक्राइब प्राइब सादीन हैं जल्सक्ताइब।